Hello friends, welcome and welcome back to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करती हूं कि आप लोग हमेशा की तरह बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के देख लेते हैं आज की सबसे पहली टिप। तो देखिए आज की जो पहली टिप है ना, वो ऐसी है जो हर किसी के काम आएगी और बिना एक पैसे खर्च किए हुए बनेगी। साथ के साथ ये ऐसी चीज़ से बनेगी जो हर किसी के घर में ईज़िली अवेलेबल होगा। जी हाँ, ये है झोले, जो कि हम मार्केट जाते हैं या फिर कुछ हम कपड़े वगैरह ख़रीदते हैं तो इस तरीके के जो झोले होते हैं ना, ईज़िली आपको मिल जाते हैं। अब क्या करना है कि इस झोले को ना फैला करके और दोनों तरफ से जो दोनों साइड के पार्ट्स होते हैं ना, उन्हें कट कर लेना है। तो देखिए जब आप कट करेंगे तो इस तरीके से चार पार्ट में ये डिवाइड हो जाएगा। अब ये जो सामने वाला पार्ट दिख रहा है, इस पर हम लगाएंगे कुछ टाइट सा स्टफ़, यानी कि जैसे कि अमेज़ोन या तो फ्लिपकार्ट से कुछ मंगाते हैं ना, तो उसमें इस तरीके के जो मोटे-मोटे कागज़ होते हैं ना, वो मिल जाते हैं। तो आप उसको रखा करिए संभाल करके। और देखिए हमने ना यहाँ पे एक पुराना सा मेरे बच्चों का स्लेट था जो कि बच्चों ने तोड़ दिया था, तो इसका इस्तेमाल हमने यहाँ पे किया है। तो देखिए इसको किसी ग्लू से या तो किसी भी चीज़ से आप इसको चिपका लीजिएगा, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। तो दोनों पार्ट को ना देख लीजिएगा आप ध्यान से, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो आप थोड़ा सा वीडियो को स्लो करके देख लीजिएगा। हमने दोनों तरफ से इन कपड़ों को लेकर के और इस पर चिपका दिया है अच्छे से। अब देखिए ये इतना अच्छा सा ऑर्गेनाइज़र बन करके तैयार होगा कि आपके अलमीरा में अगर कम भी स्पेस होगा ना, तो ये बहुत ही अच्छे से इसमें ढेर सारे कपड़े आप अरेंज करके रख सकते हैं। अच्छा, मेरी एक व्यूअर्स हैं, उनका एक क्वेश्चन था कि उनके अलमीरा में जगह नहीं है तो थोड़े से जगह में ढेर सारे कपड़े को कैसे अरेंज करके रख सकते हैं। तो मैं होप करती हूँ कि उनको आज जवाब मिल गया होगा, उनको आज tips मिल गई होगी। तो इस तरीके से बनाएं और अपने जिस अलमीरा में कम जगह है ना, वहाँ पे आप ढेर सारा स्पेस बना करके और जितने भी वुलन कपड़े हैं ना, उनको अच्छे से अरेंज करके रख दें। ये देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगते हैं और साथ के साथ आपका एक भी पैसा खर्च नहीं हुआ है, थोड़ी सी मेहनत लगी है। तो देखिए हर काम को करने में मेहनत लगती है, जब आप मेहनत करते हैं तभी उसका फल भी मिलता है। तो देखिए यहाँ पे कितना अच्छे से ये हैंग हो गया है और ये देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। तो मैं होप करती हूँ कि आपको ये बताई गई टिप आप अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो ज़रूर इसको बनाइएगा। आइए देख लेते हैं अब अपनी नेक्स्ट टिप। तो देखिए जब हम ना बर्तन का इस्तेमाल रेगुलर देखो होता है, ठीक है, तो इस तरीके के जो स्टील के जो कुकर होते हैं ना, इन पे थोड़ी सी भी आंच लगती है ना तो ये जल जाते हैं। मतलब आप जितनी भी पेंदी इसकी भारी ले लो, मेरे साथ तो यही प्रॉब्लम है, जबकि मैं बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पे भी खाना नहीं बनाती हूँ, फिर भी अगर थोड़ी सी आंच तेज़ हो जाती है ना गलती से तो ये जल जाते हैं। और जब जल जाते हैं तो फिर अच्छे नहीं लगते। तो इनको साफ़ करने के लिए आप क्या करिए कि सिल्वर फॉइल पेपर जो होता है, आप उसको अच्छे से एक बॉल बना लें और इसके बाद से ना इस पर अच्छे से रगड़ें, बहुत अच्छे से ये साफ़ हो जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो देखिए यहाँ पे हमने वैसलीन ले लिया है। अभी सर्दी बहुत ही ज़्यादा है तो आप क्या करें कि आपको एक छोटी सी रेमेडी बता रही हूँ जिससे आप अपने हाथ पैर जहाँ भी आपके ड्राइनेस है ना एकदम अच्छे से दूर हो जाएगी। देखिए यहाँ पे ना हमें बहुत थोड़ा सा यानी कि आधा चम्मच सफिशिएंट है, आधा चम्मच आप इसमें वैसलीन ले लीजिए किसी बोल में। अच्छा, बोल सिरेमिक का ही लीजिएगा क्योंकि इसमें रिएक्शन वगैरह नहीं होता है, अच्छा रिजल्ट देता है। इसके बाद से हमने ले लिया है यहाँ पे विटामिन ई की कैप्सूल। तो देखिए हमने इसको कट कर लिया है और कट करके इसके अंदर का जो भी ऑयल है ना इसके अंदर निकाल लेना है। इसके बाद हमें ना अच्छे से इसे मिक्स करना है। तो देखिए हमने यहाँ पे स्टील का चम्मच भी इस्तेमाल नहीं किया है, यहाँ पे हमने लकड़ी की स्टिक होती है ना उसका इस्तेमाल किया है। तो इस स्टिक की हेल्प से ना अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और जैसे ही आप मिक्स करेंगे ना आप देखेंगे कि ये इतना अच्छा सा टेक्सचर इसका आ जाएगा, बिल्कुल क्रीमी फॉर्म। और इसके बाद से आप जब कभी भी बर्तन वॉश करें, एड़ियों में आप लगा सकते हैं, हाथों में लगा सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए अभी ना सर्दी बहुत ही ज़्यादा है, मतलब हमारे यहाँ तो बारिश का मौसम हो गया है, बिल्कुल बारिश हो रही है। तो कई बार क्या होता है ना कि जब मौसम चेंज होता है तो बच्चों के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है, उनको सर्दी जुकाम खांसी वगैरह लग जाती है। तो आप क्या करें कि आधा चम्मच या तो एक चम्मच अजवाइन के साथ ना तीन चार जो कली होती है ना लहसुन की, आप उसको ना अच्छे से तवे पे रोस्ट कर लें और इतना रोस्ट करना है कि ताकि अच्छी सी खुशबू आने लगे। इसके बाद किसी कॉटन के कपड़े में इसको डाल करके और बच्चों को गले में, मतलब गलों, गले में ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, बच्चों को कफ हो जाता है, जिनको निमोनिया होती है ना उनके उनके लिए बहुत ही पेनफुल होता है ये जो वेदर चेंज होता है ये। तो आप ना उनके गले में अच्छे से सिकाई करें। इस तरीके से अगर आप करेंगे ना तो बच्चों को काफ़ी रिलीफ मिलेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए यहाँ पे हमने एक बॉटल ले लिया है, इस तरीके के बॉटल हर किसी के घर में मिल जाता है। तो आप क्या करें कि इस बॉटल को ना अच्छे से इसका जो टॉप होता है ना वो कट कर लें, जैसे मैंने यहाँ पे भी दिखाया है टिप में, आप बिल्कुल इसी तरीके से कट कर लीजिएगा। इसके बाद से एक हमने कील को गर्म करके बिल्कुल मिड में इसके एक होल बना लेना है। अच्छा, आप ज़रूर ये सोच रहे होंगे कि ये हम क्या बना रहे हैं। तो देखिए ये हम बहुत ही प्यारा सा एक फ़नल बना रहे हैं। मतलब फ़नल क्या होता है ना कि आजकल का जन मतलब इतना ज़्यादा एडवांस हो गया है हर किसी का घर कि वहाँ पे ना फ़नल का इस्तेमाल होता ही नहीं है। तो आप इस तरीके से ना बॉटल की हेल्प से एक प्यारा सा फ़नल बना करके तैयार कर सकते हैं। देखिए मैं आपको इसमें पानी डाल के दिखा रही हूँ। आप इसी तरीके से तेल होगा या फिर जो भी लिक्विड चीज़ें अगर आपको नैरो बॉटल में भरनी है तो आप भर सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए यहाँ पे ना हमने बेल्ट ले लिया है। जैसे जिनके घर पे तीन चार जेंट्स होते हैं उनके घर पे ना बेल्ट इधर उधर ऐसी ही फिकी रहेगी, लटकी रहेगी, जो कि थोड़ा सा इरिटेटिंग हो जाता है। तो आप इसको क्या करें कि जो लूप है ना इसके अंदर डालें और डालने के बाद जो ये पार्ट है इसको हमें ना अच्छे से मतलब धीरे धीरे हमें क्या करना है कि इसको फोल्ड करना है।
गोल गोल घुमाते जाइएगा और ये अच्छे से फोल्ड होता जाएगा। देखिए ये बहुत ही अच्छे से फोल्ड हो गया और अब ये ना बिल्कुल अच्छे से लॉक हो जाएगा। आप इसको कहीं भी किसी भी डब्बे में डाल करके रख सकते हैं या फिर किसी भी ऑर्गेनाइज़र में डाल करके बहुत ही अच्छे तरीके से रख सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए ये जो डिस्पोजेबल ग्लासेस होती हैं ना, ये बड़ी प्यारी लगती हैं मुझे, मेरे को तो बहुत अच्छी लगती हैं। तो मैं भले ही इसका इस्तेमाल नहीं करती हूँ लेकिन मैं इसको रखती हूँ अपने kitchen में। तो देखिए मैंने एक आइडिया देखा था तो मैंने कहा कि चलो आपकी, आपसे भी शेयर किया जाए। देखिए यहाँ पे क्या करना है कि इसका जो टॉप वाला पार्ट है ना, इसको अच्छे से कट कर लेना है, मतलब कट करके इसको पूरा ही निकाल देना है। इसके बाद हमें आ, मैं आपको आगे की प्रोसेस बताऊंगी। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो देखिए हमने यहाँ पे कट कर लिया है और अब ये इसको ना इसमें ऐसे मतलब इस तरीके से इसमें डाल देना है। और देखिए जैसे कि होता है ना कि एट ए टाइम कभी किसी बच्चे का बर्थडे है और उस टाइम पे हमें कुछ नहीं सूझता, तो आप इस तरीके से बना करके इसमें तीन चार चॉकलेट वगैरह डाल करके और अपने फ्रेंड को दे सकते हैं। बच्चे बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाते हैं इस तरह की यूनिक चीज़ें देख करके। तो है ना ये बहुत कमाल की टिप। अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पे पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी हिट करिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। और आप कहाँ से देख रहे हैं हमारी वीडियो ये भी ज़रूर बताइएगा। तो मिलती हूँ कल के वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.